प्यार किया कोई चोरी नहीं की, छुप छुप आहे भरना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या, प्यार किया तो डरना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या। ज़ह नसीब કાંટોં को મુરઝાને का ખૌફ નહીં હોતા. આ સંવાદ સાંભળીને જો તમારું હૃદય હચમચી ન જાય, પીગળી ન જાય, તો કેવી રીતે ચાલે? Mughal-e-Azam, એક Mughal-e-Azam હતું કે આસિફનું, બીજું Mughal-e-Azam છે ફિરોઝ અબ્બાસ ખાનનું. Gujarati Midday Dot Com બહુ જ એક્સાઇટેડ છે, કારણ કે આપણે એક અદ્ભુત વસ્તુ વિટનેસ કરી રહ્યા છીએ. आज हमारे साथ है Feroz Abbas Khan. एक Mughal-e-Azam K Asif का था और दूसरा Mughal-e-Azam आपका है। हम इनसे पूछते हैं कि ये प्रोजेक्ट से आप जुड़े उसको सात साल हो चुके हैं अब, what does this mean to you?
सबसे पहले तो मैं कहूँ कि Mughal-e-Azam मेरा नहीं है, Mughal-e-Azam हमेशा K Asif साहब का रहेगा। अ, मैं तो जो उनकी जो विरासत है, अ, उसे, उनकी जो लेगेसी है वो उसे आगे ले जा रहा हूँ। So I want to make that very clear. It's been almost six years. In fact, इक्कीस तारीख को इसके छः साल होंगे Mughal-e-Azam के, शायद बीस साल भी हो जाए, अच्छी बात है। और इस छः साल में समझ लीजिए कि तीन साल, लगभग तीन साल कोविड में चले गए और हम सब ये चाहते थे कि ये प्ले वापस हो, लेकिन ऐसा लगता था कोविड के दौरान कि अब शायद इनकी यादें रह जाएंगी, क्योंकि इतने बड़े प्रोडक्शन को इतने बड़े पैमाने पर फिर से लाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल लगता था, लेकिन हम फिर एक बार लेकर आए।
मुझे याद है जब छः साल पहले इसी प्ले के सिलसिले में मैं आपसे मिली थी और तब तो ऑफ कोर्स अभी प्ले हुआ नहीं था, तो there were lot of things which were not said. इस चीज़ को अब छः साल बात कर रहे हैं। As a director, how do you feel every time you see this on stage, even during grand rehearsals, dress rehearsals, light, sound, what what happens to you?
Look, uh, when you make a film, that's the great luxury you have, that after you made the film, the film is going to look exactly the way it is. Uh, जहाँ तक कि हमारा सवाल है, हर बार हम जब नए सीज़न में करते हैं तो एक नई Film वापस बनाते हैं। In the sense that all the efforts that go into uh, making the play, uh, for the first time you did, most of it have to be done again. And everything needs to be right. Every cue of light has to be right. The, the sound has to be right. The performances have to be right. So I really do not have, uh, at any point, I have never felt that this play is done and dusted and now I have to just sit back and enjoy the success. I can't do that. For me, every season, perhaps every show is as fresh as the first show.
हम सबकी ज़िंदगी से किसी ना किसी तरह से जुड़ी हुई है, सबकी खुद की यादें होंगी। आपकी क्या यादें हैं इस Film को लेकर?
मेरी यादें दो तरीके की हैं। एक तो ये था कि ईद के दौरान ये अमूमन ये Film रिलीज़ होती है और उस दौरान एक किस्म का रिचुअल था कि मैं अपने ख़ानदान के साथ, अपने फैमिली के साथ मैं उसे देखता था। ये तो हो गई बचपना, जहाँ सिर्फ एहसास थे, समझदारी कम थी। लेकिन फिर कुछ सालों के बाद इस Film को कलर में रिलीज़ की गई और उस वक्त मैं, शबाना और फारूक साहब, हम लोग हमारा एक प्ले कर रहे थे तुम्हारी अमृता, जो हैदराबाद में हो रहा था। तो उस वक्त शबाना ने कहा कि देखो Mughal-e-Azam फिर रिलीज़ हुई, चलो जाकर देखते हैं। तो हम एक बार फिर देखने गए और देखकर वो जादू एक बार फिर से जो है बरकरार था और मैंने इस वक्त एक नए नज़रिए से देखा उसे और उसे देखते वक्त मुझे फिर लगा कि ये एक्चुअली ये इसका जो स्ट्रक्चर है वो theatre का है। फिर मैंने उस पर रिसर्च की और रिसर्च के बाद पता चला कि इसकी बुनियाद थी एक प्ले था Anarkali और जो K Asif साहब ने देखा था और वो उसे बहुत ही बड़े स्केल पर करना चाहते थे। तो मुझे लगा कि शायद अगर हिंदुस्तान में जब भी मुनासिब होगा मेरे लिए, मैं अगर कभी कोई म्यूज़िकल करूँगा तो Mughal-e-Azam ही करूँगा।
आपको बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स मिले होंगे, आई एम श्योर, बिकॉज लोग इसको देख के चकाचौंध ही रह जाते हैं। ऐसी कौन सी बात या ऐसा कौन सा कॉम्प्लीमेंट है जो आपके दिल में रह गया है अब तक?
दुबई में जब ये शो हुआ तो K Asif साहब की बेटी शबाना वो देखने आई थी और उन्होंने देखकर मुझे कहा कि देखो अगर अब्बा जान आज ज़िंदा होते तो तुम्हें गले लगा लेते। मैं सम्मत, मुझे रोना आ गया था वो सुनकर। तो इससे बड़ा कॉम्प्लीमेंट क्या मिलेगा कि जो उनके आ, उनकी औलाद जो है, उनकी बेटी है, अगर वो आपसे ये कहती है तो मेरे लिए वो सबसे बेहतरीन कॉम्प्लीमेंट था।
I was talking to the actors and you know they told me that मतलब Salim से बात की जब हमने जो Salim का किरदार प्ले कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि मैं यू नो Feroz सर का Salim हूँ और uh, इसलिए so every actor somewhere you know the kind of credit they give to you, the kind of things they learned from you. But I believe learning is always two way. You know, the one who is teaching also learns a lot. So what is, what are those things that you picked up while working on this? What changed you with this project?
I, I think they are very generous, and I think I tend to get more credit than I deserve in this show, because I think there are bigger stars than me in this show, and one of the big stars of this show is a choreographer, Mayuri Upadhya, and the dancers. I mean, they're doing extraordinary work. Uh, I think I have learned a lot from these people. They are a bunch of absolutely extraordinary human beings. The kind of dedication that they have given to the show, they have left everything and they have always been available. They have been great listeners and they have taught me patience, 'cause I'm a slightly impatient <laughs> person while working, and they taught me that.
जब Mughal-e-Azam में मेरा सिलेक्शन हुआ, अ, मुझे बोला गया आप Anarkali का किरदार आपको निभाना है, तो of course this the feeling was overwhelming, क्योंकि Madhubala जी ने किया हुआ ये, अ, आइकॉनिक रोल है और she is the epitome of beauty and, uh, मतलब उनको कोई छू भी नहीं सकता और उनका किया हुआ ये रोल मुझे कर, करने को मिल रहा है। और नौशाद जी के गाने हैं और लता दीदी, भारत रत्न लता दीदी ने गाए हुए गाने मैं गा रही हूँ, तो that's an addition, you know. तो Madhubala didn't sing those songs but I get to sing those songs too. पर्दा नहीं जब कोई खुदा से, बंदों से पर्दा करना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या, प्यार किया कोई चोरी नहीं की, छुप छुप आहे भरना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या। एंड Mughal-e-Azam मेरी जान है अभी। This role Anarkali has given me so much love from the audience. Dance करते वक्त गाना जो है that was the most tough part. सारे गाने हैं क्लासिकल बेस्ड गाने हैं, तो उनमें एक पॉइज चाहिए, उनमें वो, अ, वो टेम्परामेंट चाहिए। तो आप dance कर रहे हो और गा रहे हो, मतलब आई वाज लाइक, मुझे बहुत सपने आते थे कि नहीं होगा, नहीं होगा। I was really really nervous. Salim के साथ वाले जो सीन्स हैं, रोमांटिक सीन्स हैं हमारे, और सुरैया वाले जो सीन्स हैं बेहद प्यारे हैं। मतलब उन, उनमें वो चरपीनेस है, चुलबुलापन है और यू नो वो प्यार का एहसास है। तो बहुत सारे इमोशंस हैं उन सीन में, तो वो भी अच्छे लगते हैं। और of course, uh, the prison scenes.
Film से मेरी यादें जुड़ी हैं। मुझे लगा है कि पहली बार जब, अ, ब्लैक एंड वाइट से कलर होके आया था, वो Madhubala का वो गाना जो है मोहे पनघट पे, और उसमें जो उनका पूरा कॉस्ट्यूम था और जो पहली बार उनका प्रिंट में आया था, फोटोग्राफ निकला था, वो जो मोमेंट है वो अभी भी मुझे याद है कि it was so mesmerising, we were all were shocked कि अच्छा, इतना खूबसूरत कोई लग सकता है। तो मुझे लगता है वो मोमेंट मुझे बहुत ये किया था। और अदरवाइज़ तो Film पता नहीं कितनी बार देखी है, तो वैसा वाला मोमेंट तो अब तो भूल भी गई हूँ, लेकिन हर एक बार जब देखती हूँ तो मेरे लिए खासकर दिलीप साहब जो है वो बहुत ही, अ, एज एन एक्टर उनको देखना तो लगता है कि दिल के कौन से कोने में भीतर घुसते ही जा रहे हैं। He so so subtle and so good and so powerful. बात यह है कि जब आप Film देखते हो totally different experience when you see on stage. So मुझे लगता है कि इन दोनों का हम कंपैरिजन हो ही नहीं सकता है, बिकॉज लाइव परफॉर्मेंस में जो आप महसूस करते हो उस वक्त, वो Film में बहुत अलग है। आप जब देखते हो तो वो दूसरे तरह के संवेदना को या आपके सेंसेशन क्रिएट करता है। तो लेकिन फिर भी Mughal-e-Azam का खासकर जो प्यार किया तो डरना क्या का जो मोमेंट है, आज भी मैं देख रही थी, जबकि 250 शोज़ में कर चुकी हूँ और देख चुकी हूँ, फिर भी जब भी देखती हूँ तो इट्स सो गूज बम्स हो जाते हैं।
जब मैंने इंडस्ट्री ज्वाइन की थी, मतलब Film इंडस्ट्री, तो मैं कहावत सुनता था, जब कुछ लाइटिंग वाइटिंग में ज़्यादा टाइम लगता था ना, तो वो पीछे से कोई बोलता था, मतलब डीओपी वगैरह, अबे यार जल्दी कर, Mughal-e-Azam नहीं बना रहे। तो मुझे लगा Mughal-e-Azam में ऐसा क्या है कि मतलब हर वक्त अरे भाई Mughal-e-Azam नहीं बना रहे, जिसकी मिसालें दी जाती हैं और जिसको बनने में मतलब इतना वक्त लगा और जो बन के फिर वो जो हीरा आया सामने, उस हीरे को हम दोबारा पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बहुत मायने रखता है। जब हमने मतलब ये शुरू किया था आज से पाँच सात साल पहले, पता नहीं कि मुझे डर नहीं लगा, और डर ना लगने की वजह की ये थी कि I was in very safe hands. मुझे मालूम था कि फ़िरोज़ अब्बास कर रहे हैं, जिनको मैं ना जानता होता, जिन director का मैंने काम ना देखा होता, तो शायद मैं थोड़ा घबराता कि पता नहीं क्या होगा। तो मुझे मालूम था कि वो जो director हैं वो मुझे गलत जाने ही नहीं देंगे, और अगर उन्होंने सोचा कि Mughal-e-Azam वो बनाएंगे तो फिर उन्होंने उससे पहले बहुत होमवर्क कर चुके होंगे, तब हमें जाके कॉल किया गया। तो इसलिए वो डर मेरे अंदर नहीं था, एक एक्साइटमेंट थी। अकबर का किरदार एक ऐसा किरदार है इस पूरे मतलब Mughal-e-Azam में जो सबसे ज़्यादा उलझा हुआ है, जो सबसे ज़्यादा फंसा हुआ है। उसको बहुत कुछ देखना है। एक तरफ बीवी है, एक तरफ बेटा है, एक तरफ सल्तनत है, तो उस सब के बीच में बैलेंस करते हुए उसको वहाँ से निकलना है। तो जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको प्ले करने के लिए मतलब वो मुझे बड़ा चैलेंजिंग लगा, और शायद वही सबसे बड़ा अचीवमेंट है कि उस चैलेंज को मैं ओवरकम कर पाया।
मैं फ़िरोज़ सर से जब मिला था तो आ, मैं हमेशा ये क्रेडिट उनको देना चाहूँगा, क्योंकि जितना मैंने अपने पूरे करियर में उससे पहले नहीं सीखा था एक्टिंग के बारे में, मैंने फ़िरोज़ सर से Mughal-e-Azam के दौरान वो उससे कहीं ज़्यादा सीखा। एज एन एक्टर जब मुझे कोई कॉम्प्लीमेंट देता है तो मैं सबसे पहला मेरे ख़्याल में मेरा नाम जहन में Feroz Abbas Khan का आता है कि हाँ वो नहीं मुझे मिले होते तो शायद मैं किसी से ये इतने अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स नहीं मिल रहे होते मुझे। छः साल Mughal-e-Azam को हो गए हैं, छः साल पहले का धनवीर सिंह मैं देखूं और छः साल बाद का धनवीर सिंह और छः साल पहले का Feroz Abbas Khan का ये Salim और अब का Salim, इसमें बहुत फ़र्क है। वो बेहतर आपको बता पाएंगे क्योंकि वो स्टेज के सामने होते हैं, हम स्टेज के ऊपर होते हैं। दूसरा मेरे ख्याल में मैच्योरिटी, मैच्योरिटी वो आपकी पर्सनैलिटी में भी आती है, एज एन एक्टर भी आती है। इतने हैंडसम दिलीप साहब हैं एंड Madhubala जी, नज़र नहीं हटती उनसे। एंड क्या memories नहीं है, हर कुछ बहुत बड़ा, बहुत बड़ा। पहली बार ज़िंदगी में कभी मैंने हाथी, घोड़ों की फ़ौज देखी होगी तो वो Mughal-e-Azam थी। एंड क्या चीज़ थी जो उसमें ग्रैंड नहीं थी, सब कुछ every was so big, huge and बहुत अच्छा लग रहा था। एंड वो बहुत छोटे थे हम जब मैंने Mughal-e-Azam देखी थी, उसकी memories चली गई थी। लेकिन जब मैंने Mughal-e-Azam शुरू किया एज एन एक्टर, मैंने जाके आ, कुछ जब शोज़ हम कर लिए थे उसके बाद मैंने दोबारा देखा जाके उसको।
कुछ स्टोरीज होती है लेजेंड लेजेंडरी स्टोरीज होती है। लाइक जैसे रोमियो जूलियट, लैला मजनू, ढोला मारू, Salim Anarkali. उनमें कुछ एक कर्नल में कुछ इंटरनल कुछ बात होती है जो keeps coming for generations and generations. तो सौ साल में कम से सात से आठ फॉर्मेट्स में Mughal-e-Azam लोगों ने देखा और इतनी जनरेशन देखा तो डेफिनेटली स्टोरी में कुछ ना कुछ है जैसे रोमियो जूलियट में वो भी चार सौ साल से चल रहा है आज। तो इन स्टोरीज में कुछ ना कुछ होता है जो हर जनरेशन से कनेक्ट करता है। और मेरे हिसाब से I think इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके जो कैरेक्टर्स होते हैं स्टोरी के, उनसे कहीं ना कहीं लोगों का तार जुड़ जाता है। और Salim Anarkali जो स्टोरी बनी थी एक्चुअली वो थी उन्नीस सौ बाईस में, एग्जैक्टली सौ साल पहले लिखी थी इम्तियाज़ अली ताज ने। उन स्टोरी बहुत ग्रैंड स्केल की थी, लेकिन उस समय theatre में इतना स्केल नहीं था। तो K Asif जो इंटरेस्टिंगली नाइनटीन ट्वेंटी टू में बॉर्न हुए थे, उन्होंने जब theatre के ऊपर देखा लगभग उन्नीस सौ तीस चालीस में, तो उन्हें लगा कि right platform for the story is cinema. तो उन्होंने सिनेमा बनाया, ब्लैक एंड वाइट बन गया। लेकिन उनके जो विजन था वो पूरा हुआ नहीं, हुआ नहीं टू थाउजेंड फोर में उनके मरने के बाद में जब Film कलर बनी, जब उनके रियली फुल स्केल में आई। और जब वो जब theatre बना तो एक्चुअली theatre अब उस स्केल का बन सकता है जो किसी कल्पना इम्तियाज़ अली ताज ने उस ज़माने में की थी।